आज शिद्दत से करो कोशिश चिराग जलाने की, आज शिद्दत से करो कोशिश चिराग जलाने की, कौन जाने तुम्ही से कल रोशन सारा जहां हो। दोस्तों, यूं तो जीवन में आगे बढ़ने के लिए आपको कोई ना कोई कैरियर चुनना ही पड़ेगा, लेकिन सिविल सेवा परीक्षा एक ऐसी परीक्षा है जो आज भी लाखों युवाओं के लिए प्रेरणा का स्रोत है। आज भी लाखों युवा अपनी आंखों में सिविल सेवक बनने का सपना पाले दिन रात एक किए हुए हैं। दोस्तों, मैं आज आपको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली पीसीएस परीक्षा के बारे में बताऊंगा, क्योंकि पीसीएस परीक्षा से जुड़े हुए बहुत कम मैटर हमारे सामने उपलब्ध हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीसीएस परीक्षा लोक सेवा आयोग द्वारा ली जाने वाली सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा है। इस परीक्षा के तीन चरण होते हैं, पहला प्री, दूसरा मेंस और फिर उसके बाद इंटरव्यू। मैं आपको तीनों चरणों का अलग-अलग बारे में बताता हूँ। सबसे पहले प्री परीक्षा। दोस्तों, प्री परीक्षा में दो पेपर होते हैं। पहला होता है सामान्य ज्ञान का, जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं और जो दो सौ मार्क्स के होते हैं। इसमें जीके से संबंधित सवाल आते हैं। इसमें history, geography, civics, economics, current affair, science, agriculture, environment से जुड़े हुए सवाल होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस पूरी परीक्षा में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती, इसलिए मेरा आपसे ये सुझाव है कि आपको सभी सवाल हल करने हैं, कोई भी सवाल छोड़ना नहीं है। सेकंड पेपर जो होता है वो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, जिसमें सौ क्वेश्चन आते हैं। ये भी दो सौ नंबर का होता है और इसमें तैंतीस परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होते हैं और इसके जो नंबर हैं वो फर्स्ट पेपर में नहीं जुड़ते हैं, अर्थात जो मेरिट बनती है वो केवल और केवल फर्स्ट पेपर के आधार पर बनती है। अब आप सोच रहे होंगे कि लगभग कितने सवाल आपके हो जाएं ताकि आपका प्री निकल जाए। तो दोस्तों, जहां तक मेरा अपना अनुभव है, लगभग एक सौ पाँच से एक सौ दस सवाल के बीच यदि आपके डेढ़ सौ में से सवाल सही हैं तो आप प्री निकाल जाएंगे। जितनी सीटें होती हैं, जितनी विज्ञापन में निकलती हैं और प्री परीक्षा के रिजल्ट से पहले जितनी सीटें उपलब्ध होती हैं, उसकी लगभग अठारह गुना बच्चों को मेंस के लिए क्वालिफाई कराया जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है मेंस। मेंस में दोस्तों आठ पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है हिंदी का, जो कि कंपलसरी होता है। दूसरा पेपर होता है एसे का, और दो पेपर होते हैं जीके के। इसके अलावा आपको दो ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनने होते हैं, चाहे वो आपने ग्रेजुएशन में पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, और उनमें से दोनों ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के दो दो पेपर होते हैं। इस तरह से टोटल आठ पेपर होते हैं। सबसे पहले मैं फोकस करूंगा हिंदी पर।
दोस्तों, हिंदी का जो पेपर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, क्योंकि हिंदी के जो पेपर में जो मार्किंग है उसका वेरिएशन बहुत होता है। यहाँ 70 से लेकर 110 नंबर तक बड़े आसानी से ये वेरिएशन होता है। यानी कि यदि आपने अच्छा प्रदर्शन किया है तो आप 100 या 100 के ऊपर भी नंबर ला सकते हैं। और एक बात बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों कि यहाँ पर एक एक नंबर की बहुत इंपॉर्टेंस है। आपकी एक एक नंबर आपकी रैंक बहुत ऊपर उठाता है। तो विशेष तौर से जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनको इस पेपर में थोड़ी दिक्कत आती है। मेरी उनको सलाह है कि वो हिंदी से हिंदी के न्यूज़पेपर वगैरह भी पढ़ा करें। इसके अलावा हिंदी के कुछ अच्छे उपन्यास भी पढ़ें ताकि उनकी हिंदी की वोकैबुलरी बढ़े। इसके अलावा कुछ मार्केट में अच्छी पुस्तकें भी उपलब्ध हैं, जैसे राघव प्रकाश की एक पुस्तक है, वो बहुत अच्छी किताब है, विशेषकर हिंदी वर्तनी से जुड़ी हुई। हिंदी के पेपर में एक पेपर आता है, जो सबसे पहला सवाल आता है वो आता है व्याख्या करने का, जिसमें रेखांकित वाक्यों की व्याख्या करनी होती है। दूसरा सवाल आता है संक्षेपण का, और उसके अलावा उसमें विलोम, पर्यायवाची, इससे जुड़े हुए लोकोक्ति, मुहावरे से जुड़े हुए सवाल होते हैं। ये बहुत आसान पेपर होता है, लेकिन फिर भी इसमें मेहनत करने की आवश्यकता है। दूसरा पेपर है एसे का। इसमें टोटल 9 एसे आते हैं, जिनमें से 3 एसे करने होते हैं और प्रत्येक एसे लगभग 700 शब्दों में आपको समेटना होता है। क्या करें कि ऐसे में अच्छे मार्क्स आएँ? दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि ऐसे में अच्छे मार्क्स आएँ तो एक आदत डालिए, वो है रोज़ अखबार पढ़ने की, और विशेषकर अखबार में जो संपादकीय पेज आता है उसे पढ़ने की, क्योंकि जो राजनीति से संबंधित विषय हैं, सामाजिक जो क्षेत्रों से संबंधित विषय हैं, वो लगभग पेपर से ही हमें मिल जाता है, और एक करंट अफेयर से जुड़ा हुआ भी एक निबंध आता है। इसलिए अपनी दिनचर्या में न्यूज़पेपर पढ़ना, इसे एक हैबिट डाल लीजिए। अब चाहे मीडियम आपका कोई भी हो, लेकिन न्यूज़पेपर आपको रोज़ पढ़ना है, और उससे रिलेटेड जो संपादकीय हैं उन्हें आप कलेक्ट भी कर सकते हैं ताकि वो आपको निबंध में काम आएंगे। दोस्तों, निबंध से मैं एक बात का और विशेष ध्यान रखना है कि आप शब्दों की सीमा का विशेष ध्यान रखिए। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा नंबर आ जाएंगे। जितना भी लिखिए संतुलित लिखिए, एकदम कसा हुआ लिखिए और रेलेवेंट बातें लिखिए, इधर उधर की बातें मत करिए। अब आते हैं जीके के पेपर पर। जो जीके का पेपर है ये ऑब्जेक्टिव टाइप का है। दोस्तों, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि uppsc में जो जीके के पेपर होते हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं, और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीसीएस परीक्षा में जो जीके के पेपर होते हैं वो दोनों ऑब्जेक्टिव होते हैं। फर्स्ट पेपर में 150 क्वेश्चन आते हैं जो कि 200 नंबर के होते हैं। इसका मतलब प्रत्येक क्वेश्चन 1.33 नंबर का होता है। फर्स्ट पेपर में history, geography, economics, current affair से जुड़े हुए सवाल होते हैं।
जबकि सेकंड पेपर में मैथ, स्टैटिस्टिक्स, साइंस से जुड़े हुए सवाल होते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि दोनों ही पेपरों में भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आपको कोई भी सवाल छोड़ना नहीं है। दोस्तों, कोशिश करिए कि कम से कम 300 नंबर आपके दोनों पेपरों को जोड़कर आएँ। तो जो चारों कंपलसरी पेपर हैं उनमें आपका टोटल लगभग 480 से 500 नंबर के बीच में होना चाहिए। इसके बाद आते हैं ऑप्शनल पेपर। सिविल सेवा परीक्षा में सिलेक्शन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, वो डिपेंड करता है ऑप्शनल पेपर पर, इसलिए ऑप्शनल पेपर बहुत सावधानी से चुनिए। और एक बात और, ऑप्शनल पेपर चुनने से पहले मैं आपको एक सलाह दूंगा कि कोई भी विषय सिर्फ इस आधार पर मत चुनिए कि वो आपको बहुत पसंद है, आपको अच्छा लगता है। विषय इस आधार पर चुनिए कि उसका सिलेबस कैसा है, उसे आप आसानी से कवर अप कर सकते हैं या नहीं, और उसमें पिछले सालों में कितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ, अर्थात वो स्कोरिंग है या नहीं। और ये भी ज़रूरी नहीं कि आपने ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट पढ़े हैं वही आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में लेने हैं, आप कोई भी विषय ले सकते हैं। अभी हालिया ट्रेंड आप देख रहे होंगे कि साइंस ग्रेजुएट जो स्टूडेंट्स हैं और इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी आर्ट सब्जेक्ट ले रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आर्ट सब्जेक्ट ही लें, लेकिन साइंस सब्जेक्ट लेते समय थोड़ा सावधानी रखें क्योंकि उनके सिलेबस बहुत बड़े होते हैं और, और उन्हें कवर करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। आर्ट सब्जेक्ट के जो सिलेबस हैं वो अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और जल्दी कवर हो जाते हैं। लेकिन सब्जेक्ट अपनी जो है इस आधार पर लिए लीजिए कि आप उसमें कितना बेहतर कर सकते हैं। यदि आप बेहतर कर सकते हैं तो ही लीजिए। तो मैं आपसे जो कहना चाह रहा हूँ वो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कोई भी सब्जेक्ट चुनते समय अपनी नापसंद और पसंद को एक तरफ रख दीजिए। आप ये देखिए कि उस सब्जेक्ट वो आपको सिलेक्शन दिलाने में कितना सहायक सिद्ध होगा। यदि हम हालिया ट्रेंड्स देखें तो जो सबसे प्रसिद्ध और सबसे ज़्यादा लिए जाने वाले सब्जेक्ट्स हैं उनमें है लोक प्रशासन यानी public administration, geography, sociology, social work और इसके अलावा डिफेंस। ये सब्जेक्ट्स सबसे ज़्यादा लिए जा रहे हैं। तो इन्हीं में से कोई भी दो सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। दोस्तों, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि UPSC में केवल एक सब्जेक्ट लेना होता है, जबकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में दो सब्जेक्ट लेने होते हैं। और इन दोनों सब्जेक्टों का जो कॉम्बिनेशन है दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा। हर एक ऑप्शनल पेपर के दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर प्राय सैद्धांतिक होता है और दूसरा प्रायोगिक किस्म का होता है, यानी कि वो जो डेली बेस क्वेश्चन है वो सेकंड पेपर में आते हैं।
प्रत्येक पेपर में आठ सवाल होते हैं, जिनमें से पाँच क्वेश्चन आपको करने होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स का यानी चालीस अंक का होता है। दोस्तों, यहाँ पर कोई शब्द सीमा नहीं होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा लिखना है। मैं फिर कह रहा हूँ, आप थोड़ा लिखें या ज़्यादा लिखें ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप अच्छा लिखें ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए जब भी आपको लगे कि आपका उत्तर जो है अब अपनी जो कसावट है वो खोने लगा है, तो उसे रोक दीजिए। उत्तर बड़ा संक्षिप्त, कसा हुआ और बिल्कुल रेलेवेंट लिखिए। जो पूछा गया है ठीक वही लिखिए, ये नहीं कि जो नहीं भी पूछा वो भी आपने लिख दिया, इससे आपके नंबर कट सकते हैं। कुछ बच्चों को ये भी रहता है कि लेख उनके बहुत अच्छे नहीं है तो नंबर कट जाते हैं। ऐसा नहीं है कि यदि आपका लेख बहुत अच्छा नहीं है तो आपके नंबर कट जाएंगे, लेकिन फिर भी यदि आपका राइटिंग अच्छा है तो कहीं ना कहीं उसका फ़ायदा मिलता ही है। तमाम बच्चों को ये भी कन्फ्यूजन होता है कि उत्तर कैसे लिखें। कुछ लोग कहते हैं कि हेडिंग डाल के लिखें, कुछ कहते हैं ऐसे टाइप का लिखें। दोस्तों, इस विषय में मैं आपसे ये कहूँगा कि आप चाहें किसी भी तरह से लिखिए, लेकिन उत्तर एकदम रिलेवेंट लिखिए। बहुत ज़्यादा रचा के, बहुत ज़्यादा ड्राइंग बना के, ये सब आवश्यकता नहीं होती है। आपके उत्तर में जो पूछा गया है उसका यदि आपने सटीक विश्लेषण किया है तो आप अच्छे अंक लेंगे, इसमें आपको कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद सारे आठों जो पेपर होते हैं उन सब का टोटल आप उसके आधार पर आपका चयन होता है साक्षात्कार के लिए। तो दोस्तों, जितनी सीटें होती हैं उसके तीन गुना बच्चे इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कराए जाते हैं। तो यदि लगभग आपके साढ़े नौ सौ से लेकर एक हज़ार के बीच में आपके मार्क्स हैं मेंस में, तो ये लगभग तय है कि आप इंटरव्यू के लिए चुन लिए जाएंगे। अब आते हैं इंटरव्यू पर। इंटरव्यू को लेकर बच्चों के मन में बहुत सारे डर होते हैं, खासतौर से उन बच्चों के मन में जिन्होंने अभी तक कोई भी साक्षात्कार नहीं दिया है। दोस्तों, साक्षात्कार वास्तव में आपका व्यक्तित्व परीक्षण करता है। एक बड़ा प्रसिद्ध शेर है कि खुशगवार महक सुर्ख रंगत पंखुड़ियों की नज़ाकत, खुशगवार महक सुर्ख रंगत पंखुड़ियों की नज़ाकत, जब सारी चीज़ मिलती है तब गुलाब बनता है। तो दोस्तों, वास्तव में ये जो साक्षात्कार प्रक्रिया है ये आपके पूरे व्यक्तित्व का मूल्यांकन करती है। यहाँ आपका न केवल ज्ञान देखा जाता है, वो तो ज्ञान तो चूंकि पहले भी टेस्ट हो चुका है, बल्कि आपका व्यक्तित्व देखा जाता है कि आप उस पद पर बैठकर कितना उस पद को सुशोभित करेंगे, कितने अच्छे से उस कार्य को कर पाएंगे जिसके लिए आपको चुना गया है। इसलिए साक्षात्कार बहुत महत्वपूर्ण चरण हो जाता है।
रही बात सवाल कैसे पूछे जाते हैं, तो दोस्तों बहुत सीधे सीधे सवाल पूछे जाते हैं, ऐसे कोई बहुत घुमा फिरा के बहुत टेढ़े टेढ़े सवाल नहीं पूछे जाते हैं। अमूमन आपसे जैसे पूछे जाते हैं कि भाई यदि आप डिप्टी कलेक्टर के रूप में चुन ले जाएंगे तो आप किस तरह से काम करेंगे, आपकी क्या प्राथमिकताएं होंगी, या जो आपने एक सब्जेक्ट लिया है उस सब्जेक्ट का प्रशासन में क्या योगदान है, ठीक है, इस तरीके के सवाल। भ्रष्टाचार है तो उसे आप कैसे रोकेंगे, आप जब प्रशासन में चुन लिए जाएंगे तो क्या आप कुछ ऐसा नया काम करेंगे जिससे प्रशासन में आपका एक मतलब प्रशासन को लाभ हो, इस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं। और जनरली जो सब्जेक्ट आपने मेंस में लिए हैं उन्हीं से सवाल पूछे जाते हैं। तो बहुत घबराने की, बहुत परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, एकदम रिलैक्स मूड में आप जो है इंटरव्यू दीजिए। और आप दोनों में से किसी भी भाषा में इंटरव्यू दे सकते हैं, चाहे हिंदी में दे सकते हैं चाहे इंग्लिश में दे सकते हैं, इससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता। साक्षात्कार की जो प्रक्रिया है ये छटनी प्रक्रिया नहीं है, बल्कि मेंस और इंटरव्यू दोनों के मार्क्स जुड़कर आपकी टोटल मेरिट बनती है। दोस्तों इंटरव्यू से पहले आपसे जितनी भी पोस्टें निकलती हैं उनकी चॉइस भरवा ली जाती है और उन चॉइसेस यानी उन वरीयता के आधार पर आपको पोस्ट अलॉट की जाती है। तो लगभग यदि आपके 1100 से ऊपर नंबर हैं तो आप लगभग तय है कि आप सेलेक्ट हो ही जाएंगे, कोई ना कोई पोस्ट आप ले लेंगे। और यदि 1160 या 1170 के आसपास आपके नंबर हैं तो आप डिप्टी कलेक्टर जैसी जो है अच्छी पोस्ट को पा सकते हैं, जो कि हर बच्चे का एक सपना होता है। तो दोस्तों ये पूरी प्रक्रिया रही जो मैंने आपको UPPCS के बारे में समझाई। आशा करता हूँ कि आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, लेकिन अभी भी बहुत सारे भ्रम, बहुत सारे सवाल बच्चों के मन में होते हैं और ख़ास तौर से जो नए बच्चे होते हैं, जब वो तैयारी करते हैं तो उनके आसपास जो काफ़ी पहले से जो बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं वो बहुत सारे भ्रम फैला देते हैं, बहुत सारे डर बिठा देते हैं। तो वो कौन-कौन से डर हैं, वो कौन-कौन से भ्रम हैं, वो कौन-कौन से तमाम सवाल हैं, उन सब सवालों के जवाब हम अगले वीडियो में जानेंगे। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।